सत्रह साल की जेड अपने ग्रेजुएशन डे पर सबके साथ खड़ी होने के बावजूद एकदम तन्हा थी। उसका भाई क्रिस कॉलेज के सेकंड ईयर में ही गुजर गया था। उसके बाद वो या तो अपने परिवार के साथ रहती या अपनी किताबों में खोई रहती। उसी के साथ एक लड़का पढ़ता था, डेविड। पूरे चार साल बीत जाने के बाद भी उन दोनों ने एक दूसरे से कभी बात तक नहीं की थी। डेविड जेड को पसंद करता था और ये बात डेविड के दोस्त भी जानते थे। जेड भी डेविड को चोरी से देखा करती थी। तभी जेड अपने भाई के साथ फैमिली फ़ोटो खिंचाने के लिए जा रही होती है। तो कुछ लड़कियाँ जेड को फ़ोटो के लिए बोलती हैं। जेड एकदम से खुश हो जाती है और फ़ोटो खिंचवाने के लिए उनके साथ लाइन में खड़ी हो जाती है। पर वो लोग उसके साथ फ़ोटो नहीं खिंचवा रहे थे, बल्कि उससे अपनी ग्रुप फ़ोटो खिंचवाना चाहते थे। इससे जेड मायूस हो जाती है, पर फिर भी वो उन सबकी फ़ोटो क्लिक करती है। तभी उसका भाई कीथ उसको वहीं बैठाकर समझाता है कि क्रिस के चले जाने के बाद सब कुछ खत्म नहीं हो जाता और वो भी तो कभी नहीं चाहता कि तुम उदास रहो। फिर वो अपने भाई के साथ फैमिली फ़ोटो खिंचवाने के लिए चली जाती है। वहीं डेविड का दोस्त मैस डेविड के पापा को जेड के बारे में बता देता है। ये सुनकर उसका पापा बहुत खुश होता है और खुद ही जेड को आवाज़ लगाने लगता है, लेकिन तब तक वो चली गई थी। अगले दिन डेविड और उसका दोस्त मैस एक होटल में वैले पार्किंग में गाड़ी को पार्क करने का काम कर रहे होते हैं। तभी जेड अपनी फैमिली के साथ वहाँ आती है तो डेविड उनकी गाड़ी का गेट खोलता है। गाड़ी से निकलते समय जेड के हाथों में रखी फ़ाइल गिर जाती है तो डेविड उसको उठाने में उसकी मदद करता है। वहीं वो पहली बार एक दूसरे से बात करते हैं तो पता चलता है कि जेड डेविड को उसके नाम से जानती है। इतने में जेड के पापा उसे आवाज़ लगा देते हैं तो वो अंदर जाती हुई अचानक से वापस पलटकर डेविड के पास आकर उसको अपनी फ़ाइल देकर कहती है, क्या तुम इस पर अपने साइन करोगे? तो डेविड उस पर अपने साइन कर देता है। जेड खुश होकर तुरंत अपनी फैमिली के पास चली जाती है। ये सब देखकर उसका दोस्त मैस उसे चिढ़ाने लगता है। अंदर आकर जेड अपनी फ़ाइल खोलती है। उसमें डेविड ने लिखा होता है कि शायद अब हमें अगली बार बात करने के लिए और चार साल का इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा, जिसे पढ़कर जेड मुस्कुरा देती है। तभी जेड के पापा उससे पूछते हैं कि तुमने ग्रेजुएशन की है, बताओ तुम्हें क्या गिफ्ट चाहिए? तो वो बताती है कि वो बस एक पार्टी देना चाहती है। इस पर उसके पेरेंट्स मान जाते हैं। तभी जेड तुरंत डेविड के पास आकर उसे और उसके दोस्त को पार्टी के लिए इनवाइट करती है। उसके पूछने पर वो दोनों मान जाते हैं। तभी एक रईस ज़्यादा अपनी गाड़ी से उतरकर चाबी को ज़मीन में फेंक कर मैस से उसे पार्क करने के लिए बोलता है। इस पर मैस भड़क जाता है। तो डेविड उसे शांत करता हुआ उससे कहता है, गाड़ी कम से कम तीन मिनट के लिए हमारे पास ही रहेगी तो कुछ समय के लिए हम इस गाड़ी के साथ कुछ भी कर सकते हैं। फिर वो दोनों जेड को भी उस गाड़ी में बैठाकर उस गाड़ी को दौड़ा देते हैं। पहले तो जेड घबरा जाती है, पर वो अपने नए दोस्तों के साथ उस ड्राइव को बहुत इंजॉय करती है। जेड ने आज से पहले ऐसा कभी कुछ नहीं किया था। फिर जब वो वापस होटल आते हैं तो वहाँ गाड़ियों की भीड़ लगी हुई होती है और उस गाड़ी का मालिक गुस्से में उन दोनों पर भड़क पड़ता है। तो जेड सारी गलती अपनी बताकर उन दोनों को बचाने की कोशिश करती है, लेकिन वो आदमी डेविड से कहता है, मेरी गाड़ी से लड़की पटाने निकले हो, बोलो तो होटल का रूम खुलवा दूं। इस बात पर डेविड को गुस्सा आ जाता है और वो उस आदमी को घूंसा मार देता है। जेड अपने लिए स्टैंड लेता हुआ देख खुश हो जाती है। फिर रात को पार्टी में सारे मेहमान जेड के पापा के दोस्त ही होते हैं, पर जेड तो डेविड और अपने क्लासमेट्स का इंतजार कर रही थी। वो अपनी इस पार्टी में अभी भी अकेली ही थी। तभी जेड का भाई उसको बताता है, तुम्हारा दोस्त आया है। जेड डेविड को देखकर खुश हो जाती है, लेकिन बाकी सारे क्लासमेट्स जेनी नाम की लड़की के यहाँ ग्रेजुएशन पार्टी में चले जाते हैं। तो डेविड जेड को मायूस देखकर पुलिस वालों को फोन करता है और जेनी का एड्रेस बताकर कहता है कि मेरे बगल में कुछ लोग बहुत जोर से पार्टी कर रहे हैं और मेरे मना करने पर उन्होंने म्यूजिक और तेज कर दिया है, आप इसे जल्दी से बंद करवाइए। अब जैसे ही उनकी वहाँ पार्टी बंद होती है तो सारे दोस्त अब जेड के यहाँ आने शुरू हो जाते हैं। जेनी भी वहीं आती है और डेविड के पास आकर कहती है, तुमने मेरी पार्टी को बर्बाद कर कर अच्छा नहीं किया। तो डेविड उससे कहता है, तुम्हारे यहाँ तो हर हफ्ते पार्टी होती है, और इतना कहकर उसके पास से चला जाता है। असल में जेनी डेविड की ही एक्स गर्लफ्रेंड होती है जिसने डेविड को धोखा दिया था। वहीं कीथ सबसे गेम खेलने के लिए बोलता है, जिसके लिए वो सभी को एक जोड़ा बनाने के लिए कहता है और फिर हैट में से एक पर्ची निकालने के लिए कहता है। उस पर्ची को चुनकर उस कपल को 30 मिनट के अंदर उस पर एक डांस तैयार करना होगा। अपनी पर्ची निकालकर जेड डेविड को लेकर बाहर आ जाती है और अपना डांस मूव को तैयार करते हुए डेविड के एकदम नजदीक आ जाती है। डेविड धीरे धीरे अपने कदम पीछे हटाता है और वहीं खड़ी जेड की पुरानी गाड़ी के बारे में बात करने लगता है। जेड बताती है, इस गाड़ी का कार्बोरेटर खराब है जो आज तक ठीक ही नहीं हो पाया और ये गाड़ी मेरे भाई क्रिस की है। माँ इसको बेचना चाहती है क्योंकि इसको देखकर उनको क्रिस की याद आती है। तभी डेविड उसको इमोशनल होता हुआ देख उसका मूड नॉर्मल करने के लिए डांस की प्रैक्टिस करने लगता है। अब गेम शुरू होता है। सभी कपल अपना परफॉर्मेंस देते हैं। अब बारी आती है जेड और डेविड की। वो दोनों बहुत ही romantic डांस करते हैं, जिसको देखकर जेनी को बहुत बुरा लगता है और जैसे ही वो क्लोज आते हैं तभी वहाँ लाइट भाग जाती है। उसका मौका पाकर डेविड एक मोमबत्ती लेकर जेड का हाथ पकड़कर उसको एक अलमारी के अंदर ले आता है और उसको बताता है कि मैं टेंथ क्लास से तुम्हें किस करना चाहता हूँ, लेकिन अब मैं और इंतजार नहीं कर सकता। तभी उसके फादर वहाँ आकर उसको आवाज लगाने लगते हैं, तो फिर वो सबके सामने अलमारी से बाहर निकल कर आते हैं। उनको साथ देखकर उसका पापा सिचुएशन को संभालता हुआ सबको जाने को कहता है, तो वो सभी निकल जाते हैं और वो खुद डेविड को बाहर छोड़ने जाते हैं। डेविड उनसे कहता है, मैं जेड की बहुत इज्जत करता हूँ और हर हाल में उसको खुश देखना चाहता हूँ। जेड ये सब चुपचाप सुन रही होती है और बहुत खुश होती है। फिर उसका फादर अंदर आकर जेड से बोलता है, तुम्हें यही पार्टी चाहिए थी ना, तो जेड बोलती है हाँ और अपने रूम में चली जाती है। फिर उसके फादर भी अपने रूम में चले जाते हैं। तो जेड चुपके से बाहर आती है और भागकर डेविड के पास जाकर उसको किस कर लेती है। वो दोनों एक दूसरे के करीब आकर बहुत खुश होते हैं और एक दूसरे को बहुत सारी किस करते हैं। फिर जेड उसको बाय बोलकर अपने अकेलेपन को छोड़कर अपनी दोनों बाहें फैलाए एक अनोखे एहसास के साथ भागती हुई वापस अपने घर चली जाती है। अगली सुबह डेविड जेड को मैसेज करके अपने गैराज बुलाता है। जेड बिना समय गवाए तुरंत वहाँ पहुँच जाती है। तो डेविड उसको बताता है, मेरे पास तुम्हारे फादर के लिए कुछ है। उसके बाद जेड अपने घर वापस आ जाती है। तभी अचानक से उन सबको क्रिस की बंद पड़ी गाड़ी के स्टार्ट होने की आवाज़ आती है, जिसकी आवाज़ सुनकर जेड के फादर चौंक जाते हैं। तभी उसकी माँ और भाई भी बाहर आ जाते हैं। कीथ गाड़ी को फिर से स्टार्ट करता है। उसकी आवाज़ सुनकर जेड की माँ बहुत इमोशनल हो जाती है, लेकिन जेड का फादर अभी भी उससे खुश नहीं था। तभी उसकी माँ डेविड को डिनर के लिए इनवाइट करती है, पर वो मना करता है। फिर घर वालों के कहने पर जेड के फादर को भी उसे इनवाइट करना पड़ता है, तो डेविड मान जाता है। फिर डिनर करते समय जेड के फादर उसको बताते हैं, जेड अपनी मेडिकल की इंटर्नशिप करने के लिए बहुत जल्दी यहाँ से चली जाएगी, लेकिन वो अपने बेटे कीथ के कम्युनिकेशंस की स्टडी करने पर ज़्यादा खुश नहीं थे। फिर उनके पूछने पर डेविड बताता है, उसने एसएटी के एग्ज़ाम में टॉप स्कोर किया है, जिससे उसको मनचाहा कॉलेज मिल सकता है, लेकिन वो आगे की पढ़ाई नहीं करना चाहता, बल्कि अपने फादर के साथ उनके गैराज में काम करना चाहता है। तो जेड के घर वाले उसके इतने अच्छे नंबर आने के बाद भी आगे ना पढ़ने का कारण पूछते हैं। तो डेविड बताता है, मुझको ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, बस छोटा सा घर, भरपेट खाना और प्यारी सी लाइफ पार्टनर। और बताता है, मेरे लिए लग्जरी से पहले प्यार है, अगर आपके पास प्यार ही नहीं होगा तो आप उस ऐशो आराम का क्या करेंगे। फिर वो जेड की तरफ़ देखकर बोलता है, मुझको एक सच्ची मोहब्बत चाहिए जो मेरे पेरेंट्स को एक दूसरे को पाकर मिली थी। वहाँ उसकी बातों से वो सभी सहमत हो जाते हैं। फिर डेविड जाने से पहले जेड को गले लगाता है और वहाँ से जाने लगता है। तभी जेड अपनी बैल्कोनी में आकर डेविड को एक कागज़ का प्लेन बनाकर देती है। डेविड उसे खोलकर पढ़ता है तो वो उसको लाइट ऑफ़ होने तक रुकने के लिए कहती है। वहीं दूसरी तरफ़ जेड के माँ बाप आपस में बात कर रहे होते हैं। उनकी बातों से पता चलता है कि जेड का फादर नहीं चाहता कि डेविड उससे मिले, लेकिन जेड की माँ डेविड को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार थी। तभी वहाँ बारिश शुरू हो जाती है। डेविड भीग जाता है और घर की लाइट ऑफ़ होते ही डेविड पीछे के रास्ते वापस जेड के रूम में आ जाता है। जेड एक हल्की सी सफ़ेद नाइटी पहने उसके सामने आती है और उसको किस करती है। इससे पहले जेड और आगे बढ़ती तो डेविड उससे कहता है, मेरा बहुत मन है, लेकिन अभी हमें ये नहीं करना चाहिए, मैं इंतजार कर सकता हूँ। तो जेड कहती है, लेकिन मुझे इंतजार नहीं करना, मुझको तुम्हारी रूह में उतरना है। और फिर वो दोनों एक दूसरे में खोते हुए एक दूसरे की रूह में उतरते चले जाते हैं। सुबह दोनों एक दूसरे की बाहों में जागते हैं। तभी डेविड जेड के मोबाइल पर एक मैसेज करके उससे पूछता है कि तुम अपनी बची हुई गर्मियों की छुट्टियों के हर एक दिन क्या कर रही हो, लेकिन जेड उसका कोई जवाब नहीं देती। तभी जेड उससे पूछती है कि तुम आज गैराज नहीं जा रहे हो। तभी डेविड कहता है कि सभी के जागने से पहले मुझको चले जाना चाहिए। फिर दोपहर में हॉस्पिटल में जेड के फादर उससे पूछते हैं कि क्या डेविड जानता है तुम पंद्रह दिन के बाद यहाँ से जाने वाली हो? तो जेड कहती है हाँ वो जानता है। इधर अब उन दोनों के पास सिर्फ दस ही दिन बचे होते हैं। तो डेविड उसे जाने से रोकता है। तो जेड बताती है उसका जाना बहुत जरूरी है, वो रुक नहीं सकती। इस पर डेविड उससे कहता है कोई बात नहीं, हमारे पास चाहे दस दिन हो या एक दिन, अब हम इसको यादगार बनाएंगे। फिर वो दोनों हर एक दिन को खुलकर जीते हैं। वो पार्टी करते हैं, वो डांस करते हैं, घूमते हैं, खेलते हैं और एक दूसरे को बहुत प्यार करते हैं। उनके दस दिन खत्म हो जाने के बाद जेड खुद उससे कहती है कि मुझे नहीं जाना, मुझे रोक लो। तो डेविड उसको रुक जाने के लिए कहता है। इस पर वो घर आकर अपने फादर से अभी इंटर्नशिप पर न जाने की बात कह देती है। इस बात से उसका फादर परेशान हो जाता है। उनको लगता है वो डेविड के चक्कर में अपना कैरियर खराब करने पर तुली हुई है। तो वो बाकी बची हुई छुट्टियों के लिए जेड के मना करने पर भी पूरी फैमिली को लेकर अपने लेक हाउस आ जाता है। वहीं दूसरी तरफ डेविड के फादर को पता चलता है कि डेविड अब कॉलेज जाना चाहता है। इधर लेक हाउस में जेड का बिल्कुल भी मन नहीं लगता, लेकिन उसका फादर बहुत खुश होता है। लेकिन तभी डेविड उनके लेक हाउस पहुंच जाता है। उसको वहां देखकर जेड बहुत खुश हो जाती है, लेकिन तभी उसका फादर उससे कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम्हें किसने बुलाया है? तो जेड बताती है कि उसको मैंने बुलाया है। फिर जेड का फादर उसे वापस जाने के लिए कहता है। तभी जेड कहती है ये मेरा गेस्ट है और ये यहीं रहेगा। इतना कहकर जेड उसको स्विमिंग करने के लिए अपने साथ ले जाती है। फिर जेड की माँ अपने पति को समझाती है कि आप जो कर रहे हो वो गलत है, जेड उसे चाहती है, आप उन दोनों को दूर मत करो, क्योंकि जेड बहुत दिनों के बाद इतनी खुश नजर आ रही है। तो जेड का पिता इस बात को समझता है। फिर रात में सब जब एक साथ डिनर पर बैठते हैं तो जेड का पिता डेविड से माफी मांगता है और उन्हें पता चलता है कि डेविड अब आगे कॉलेज में पढ़ना चाहता है। जेड के पिता ये सुनकर चौंक जाते हैं। तभी उनके पास एक कपल आता है। वो महिला जेड के फादर के साथ उसके ऑफिस में काम करती है। डिनर करने के बाद डेविड, जेड और उसके भाई और उसकी गर्लफ्रेंड मिलकर रात को आतिशबाजी करते हैं और जैसे ही उनकी फुलझड़ियां खत्म होने लगती हैं, कीथ डेविड से और फुलझड़ियां लेकर आने को कहता है। तो डेविड स्टोर रूम चला जाता है। वो वहाँ देखता है जेड के फादर और उसकी ऑफिस वाली दोस्त एक दूसरे को किस कर रहे होते हैं। उनको वैसा देखकर डेविड बहुत ज्यादा घबरा जाता है और आहट होने की वजह से जेड का फादर समझ जाता है कि कोई है, तभी जेड भी वहाँ आने लगती है, पर डेविड उसको स्टोर में जाने से रोक देता है और बताता है फुलझड़ियाँ खत्म हो गई हैं। जेड के फादर को इस हालत में देखकर डेविड बहुत परेशान था। अगली सुबह डेविड किचन में अपने लिए कॉफ़ी बनाने के लिए आता है, जहाँ जेड के फादर पहले से ही खड़े होते हैं और डेविड को साथ बोटिंग पर चलने के लिए कहते हैं। तो डेविड मना कर देता है, पर वो फिर भी उसे अपने साथ ले जाते हैं और अपनी बोट को बीच नदी में रोककर पिछली रात हुई हरकत के बारे में बात करने लगते हैं। तो जेड का फादर घबराता हुआ डेविड को उसके ऊपर गलत इल्ज़ाम लगाने के लिए धमकाता है। फिर उनके वापस आ जाने के बाद जेड के फादर को एक मैसेज आता है कि जो तुम चीज़ ढूंढ रहे थे, वह शायद अब हमें मिल गई है। वहीं दूसरी तरफ़ जेड, डेविड, कीथ और उसकी गर्लफ्रेंड एक बहुत कूल पार्टी में जाते हैं, जहाँ उनको मैस मिल जाता है और वो उनसे कहता है, यहाँ से तो अच्छा हम लोग जू में जाकर अपनी पार्टी करें। और वहीं जेनी को उनके साथ देखकर डेविड मना कर देता है, लेकिन जेड कहती है कि मुझे करना है। तो वो लोग रात के टाइम जू में पार्टी करने चले जाते हैं। वहाँ वो बहुत ज़्यादा मस्ती करते हैं और सबसे छुपकर डेविड जेड को किस करने लगता है। उन दोनों को डेविड की एक्स गर्लफ्रेंड जेनी देख लेती है, जो उसको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो वो पुलिस को कॉल करके बता देती है कि कुछ लोग जू में ज़बरदस्ती घुसकर मस्ती कर रहे हैं। फिर कुछ देर बाद वहाँ पुलिस आ जाती है और वो लोग वहाँ से भागने लगते हैं। तो डेविड जेड को बचाने के चक्कर में पुलिस वालों को अपने पीछे भगाता है और वो पकड़ा जाता है। उसके बाद जेड उसको छुड़वाने के लिए अपने फादर से रोती हुई बहुत मिन्नतें करती है और उनको बताती है कि वो मुझको बचाने के चक्कर में ही पकड़ा गया है। तभी उसका फादर उसको बताता है, ये जेल जाना उसका पहली बार नहीं है, वो पहले भी डोमेस्टिक वायलेंस में जेल जा चुका है और उसको सबूत के तौर पर कुछ फ़ोटो दिखाते हैं। इसके बाद भी जेड उनसे कहती है, हो सकता है उस समय उसकी कोई परेशानी हो, लेकिन आप उसे बचा लो। तो जेड के फादर उसके सामने एक शर्त रखते हैं, जिसको जेड मान लेती है। फिर वो डेविड की बेल कराकर उससे कहता है कि मेरी बेटी के ज़िंदगी से हमेशा के लिए चले जाओ और उसको उकसाने लगता है। साथ ही बताता है कैसे तुम्हारी माँ ने तुम्हारे पापा को धोखा दिया, जिसको सुनकर डेविड इतना गुस्सा हो जाता है कि वो उसे घूंसा मार देता है। घूंसा खाने के बाद वो डेविड को thank you बोलता है और अपने घर वापस चला जाता है। घर आकर वो सबको दिखाता है कि डेविड ने क्या किया है। जेड फिर भी उनकी बात नहीं मानती और भागते हुए डेविड के पास चली जाती है। वो डेविड को अपनी पुरानी गर्लफ्रेंड के साथ बैठा हुआ देख गलत समझ बैठती है और गुस्से में वापस जाने लगती है। तो डेविड उसको रोकता हुआ उससे कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, पर वो उसकी कोई बात नहीं मानती। फिर वो जेड के पूछने पर भी नहीं बताता कि उसने उसके फादर को घूसा क्यों मारा था। तो वो डेविड को छोड़कर वहाँ से चली जाती है। अब जेड जैसे ही गाड़ी में बैठकर घर जाने लगती है, तभी डेविड को लगता है कि उसने गलत किया। तो वो उसको रोकने के लिए उसकी गाड़ी के पीछे भागने लगता है। तभी अचानक से जेड का एक्सीडेंट हो जाता है, डेविड बिना समय गंवाए उसको हॉस्पिटल ले आता है, जहाँ उसकी फैमिली आ जाती है। तभी कुछ देर बाद डेविड के फादर भी वहाँ आते हैं। तो जेड के फादर डेविड के फादर से बात करने के लिए उनको अलग लेकर आते हैं और उन्हें एक नोटिस थमा देते हैं कि अगर मेरी लड़की के आसपास तुम्हारा लड़का नज़र भी आया तो वो उसको जेल करवा देंगे, साथ ही तुम्हारा गैराज भी बंद करवा देंगे। इस बात को डेविड सुन लेता है और वो अपने फादर के साथ वापस अपने घर चला जाता है। इधर जेड जैसे ही ठीक होती है, वो डेविड के घर आती है। तो डेविड का फादर जेड को डेविड से मिलने नहीं देता और उसे बताता है कि अगर तुम उससे मिली तो तुम्हारे फादर डेविड को जेल भिजवा देंगे। उसके कुछ ही दिनों के बाद जेड के फादर उसको मेडिसिन की पढ़ाई करने के लिए बाहर भेज देते हैं। इधर डेविड डिप्रेशन में चला जाता है और किसी से बात ही नहीं करता। तो उसके फादर उसकी सिटिंग एक मनोचिकित्सक के साथ करवाते हैं। वहाँ भी उसको संतुष्टि नहीं मिलती, पर वो डॉक्टर उसको लोगों से बात करते रहने की सलाह देती है। डेविड के दोस्त भी उसको मनाने की कोशिश करते हैं। साथ ही उसकी एक्स गर्लफ्रेंड उसके साथ इंटीमेट होती है, लेकिन इन सब चीज़ों से डेविड पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। डेविड वैसे ही उदास रहता है। फिर अपने पिता के पूछने पर वो बताता है कि मैं ठीक नहीं हूँ। इस बात पर डेविड का पिता उसे अपनी एक पुरानी गलती के बारे में बताता है कि जब तुम्हारी माँ मुझे छोड़कर गई तो मैं उसे वापस लाने के लिए लड़ा ही नहीं, मैंने उसे वापस लाने के लिए कुछ नहीं करा। और अगर तुम जेड से सच्चा प्यार करते हो तो तुम्हें लड़ना होगा। और रही बात जेड के फादर की, उसको मैं अपना आप देख लूँगा। उसके बाद डेविड जेड की माँ से एक लाइब्रेरी में मिलता है। वो उसे बताती है कि अब तुम उसे भूल जाओ, क्योंकि अब उसका एक बॉयफ्रेंड है। तो डेविड बोलता है, इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तभी जेड की माँ कहती है, मुझे पता था तुम्हें इस बात से फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो वो जेड के वापस आने वाली फ़्लाइट के बारे में बता देती है और ये भी कहती है कि जेड के फादर तुम्हें मिलने नहीं देंगे। जेड के पेरेंट्स एयरपोर्ट के बाहर उसका इंतज़ार कर रहे होते हैं। तभी वो अपने पति से कहती है कि डेविड को पता है कि वो आज यहाँ आ रही है। तो वो तुरंत गाड़ी से निकलकर एयरपोर्ट की तरफ़ भाग पड़ते हैं, जिससे वो दोनों मिल ना पाए। वहीं एयरपोर्ट के अंदर डेविड चुपचाप जाकर जेड को एक तरफ़ कोने में खींच लेता है और उसको किस करता है। जेड उसके सामने कबूल करती है कि वो और किसी की कभी हो ही नहीं पाएगी। तो वो दोनों बाहर मिलने का प्लान बनाते हैं। इधर जेड के फादर जब सिक्योरिटी गार्ड से बात कर रहे होते हैं, तभी सामने से जेड आ जाती है। वो उसे लेकर घर आ जाते हैं। वो घर आकर देखते हैं कि कीथ क्रिस के कमरे में है और वो उसके रिकॉर्ड्स सुन रहा है, जिसको देखकर उसका पिता बहुत गुस्सा करता है। उनके गुस्से को देखकर कीथ को भी गुस्सा आ जाता है। तो वो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ उनके घर को छोड़कर अपनी गर्लफ्रेंड के घर जाने लगता है। तभी जेड की माँ भी कीथ के साथ बैठकर उसी के साथ चली जाती है। अब घर में जेड और उसका फादर ही बचते हैं। जेड उनको बताती है कि वो डेविड से मिलना चाहती है तो वो उससे मिलने से साफ़ मना कर देते हैं और उन दोनों की आपस में कहा सुनी हो जाती है, जिसमें एक जलती हुई कैंडल क्रिस के कमरे में गिर जाती है जिसका उन दोनों को पता ही नहीं लगता। तभी जेड डेविड को फ़ोन करके अपने घर बुला लेती है। वहीं जेड का पिता उसे अपने सामान के साथ जाता हुआ देख बहुत गुस्सा होता है। साथ ही घर के बाहर डेविड को खड़ा देख भड़क उठता है और बेसबॉल के बैट से जैसे उसे मारने वाला होता है, तभी जेड चिल्लाती हुई उनसे कहती है, आप इसे मार डालोगे क्या? इतना सुनते ही वो एकदम से रुक जाता है। फिर डेविड उनसे कहता है कि जेड को मेरे साथ रहना है। इतना कुछ हो जाने के बाद जेड के पिता अपने आप को घर के अंदर बंद कर लेते हैं। अब वो इतने बड़े आलिशान घर में अकेले पड़ गए थे। तभी घर में फायर अलार्म बजता है। वो ऊपर कमरे में जाकर देखते हैं कि क्रिस के कमरे में आग लगी हुई है। तो वो तुरंत कमरे के दरवाजे का शीशा तोड़ते हैं, जिसकी आवाज़ डेविड और जेड भी सुन लेते हैं। वो पलट कर देखते हैं कि घर में आग लग चुकी है। तो डेविड जेड के फादर को बचाने के लिए उस कमरे में चला जाता है और उनसे कहता है कि आप यहाँ से जल्दी निकलो। पर जेड के पिता कहते हैं, नहीं, ये क्रिश का कमरा है और उसका जितना भी सामान मैं बचा सकता हूँ, उसे बचाऊँगा और तुम भी मेरी मदद करो। फिर डेविड जैसे ही उनकी मदद करने के लिए खिड़की खोलता है, तभी उसको जोरदार आग का धक्का लगता है और वो वहीं बेहोश हो जाता है। जेड घर के अंदर लगी हुई आग को देखकर बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और डेविड का नाम लेकर चिल्लाने लगती है। उसके होश आते ही जेड का पिता देखता है, या तो क्रिश के सामान को बचाए या डेविड को बचाए। तो वो क्रिश के सामान को वहीं छोड़कर डेविड को बचाकर बाहर ले आता है। उन दोनों को बाहर आता देख जेड की जान में जान आती है। अब जेड का पिता बहुत ज़्यादा इमोशनल होकर डेविड से बोलता है कि मैं क्रिश को बचा ही नहीं पाया था, मैंने बहुत कोशिश की थी। फिर अगली सुबह जेड की माँ उसको समझाती हुई उससे कहती है कि उसके पिता ने अपनी गलती समझ ली है, उनको अब माफ़ कर दो। उसके बाद वो अपने पिता के साथ एयरपोर्ट जाती है, वो उनके गले लगती है और फिर उनके चले जाने के बाद जेड इधर उधर देखती है तो उसको सामने डेविड बैठा हुआ दिखाई देता है। वो उसको वहाँ देखकर बहुत खुश होती है और उसे गले लगाती है क्योंकि डेविड उसके साथ ही जा रहा होता है। फिर फ़्लाइट में डेविड जेड से कहता है, अभी यूनिवर्सिटी पहुँचने में हमारे पास दो दिन हैं और मैंने तुम्हारे लिए एक सरप्राइज़ रखा हुआ है। वो सरप्राइज़ था उसके भाई कीथ ने अपनी गर्लफ्रेंड से शादी कर ली थी, जिसको देखकर जेड खुश हो जाती है। फिर शाम को वो सभी शादी का सेलिब्रेशन करते हैं। उसी समय डेविड और जेड को एहसास होता है कि वो एक दूसरे के साथ बेइंतहा प्यार करते हैं और वो इस एहसास से बाहर निकलना ही नहीं चाहते, जैसे उनके लिए ये लम्हा कभी खत्म ही ना हो और ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है।
आशा करता हूँ कि आप सभी को ये एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। और भी मूवी के एक्सप्लेनेशन सुनने के लिए आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।